Hello everyone and welcome to DSGuruji. Rajasthan police constable और PATWARI के एग्जामिनेशंस के लिए जीके की स्पेशल क्लास को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे प्राचीन इतिहास के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को, और वो टॉपिक है मौर्य युग। मौर्य युग से जुड़े क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में जरूर पूछे जाते हैं। एक या दो क्वेश्चन इसका वेटेज होता है और ये पूछे जाते हैं, तो इन्हीं सभी क्वेश्चंस को अपन इस वीडियो में करेंगे। इसके साथ ही राजस्थान जीके हिस्ट्री से जुड़ी बाकी जानकारी आप हमारी Website से भी जान सकते हो। हमारी Website है W W W dot D S Guruji dot com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों जानते हैं मौर्य युग के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला प्रश्न है, वह शासक कौन था जिसने सिंहासन पर बैठने के लिए अपने पिता बिंदुसार की हत्या कर दी थी? तो दोस्तों वो शासक था अशोक, जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने पिता बिंदुसार को मार दिया था। निम्नलिखित में सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? तो दोस्तों उनकी पत्नी थी कुरुवाके, जिसने उनको प्रभावित किया था। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया था? तो दोस्तों इन्होंने प्रयोग किया था मागधी का। थर्ड ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो दोस्तों विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक ने अशोक को बिंदुसार ने तक्षशिला भेजा था। सेकेंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम है देवान पियादासी? तो दोस्तों वो व्यक्ति है मौर्य सम्राट अशोक, जिन्हें देवानाम पियादासी कहा गया है। फर्स्ट ऑप्शन इस क्वेश्चन में करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो दोस्तों प्राचीनतम राजवंश है मौर्य वंश। कौटिल्य चाणक्य किसके प्रधानमंत्री थे? तो दोस्तों ये प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? तो दोस्तों कलिंग विजय के पश्चात उन्होंने बौद्ध धर्म को अंगीकार किया था। सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। चंद्रगुप्त के शासन के विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की? तो दोस्तों वो थे चाणक्य, जिसने मुख्य रूप से उनकी मदद की थी। सांची किस कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? तो दोस्तों ये करता है बुद्ध कला का और बौद्ध मूर्ति कला का निरूपण ये करता है। प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। तो दोस्तों वो प्रसिद्ध शासक है चंद्रगुप्त मौर्य, जिन्होंने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो दोस्तों इसकी स्थापना की थी चंद्रगुप्त मौर्य ने। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या है? तो दोस्तों मौर्य साम्राज्य में जो मुद्रा प्रचलित थी वो थी पण। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। निम्नांकित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? तो दोस्तों वो है अजातशत्रु, जो मौर्य वंश का शासक नहीं है।
निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो दोस्तों वो था कुणाल, जो अशोक का उत्तराधिकारी था। निम्नलिखित किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो दोस्तों वो शहर है पाटलिपुत्र, जहां अशोक के शिलालेख नहीं है। अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालीन थे? तो दोस्तों अर्थशास्त्र के लेखक थे कौटिल्य और ये समकालीन थे चंद्रगुप्त के। सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। नंदवंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? तो दोस्तों मगध पर शासन किया था मौर्य वंश ने। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। कौटिल्य ने अनिष्कासिनी किसके लिए बोला है? तो दोस्तों कौटिल्य ने घर के अंदर रहने वाली उच्च वर्गीय कुली महिलाओं को अनिष्कासिनी बोला है। यक्ष यक्षिणी की पाषाण प्रतिमाएं किस काल की विशेषता है? तो दोस्तों ये विशेषता है मौर्य काल की। चौरासी हजार स्तूपों का निर्माता किस मौर्य शासक को माना जाता है? तो दोस्तों ये माना जाता है अशोक को। फाह्यान ने किसके राजप्रसादों को देवदूतों द्वारा निर्मित माना था? तो दोस्तों उन्होंने माना था चंद्रगुप्त मौर्य के राजप्रसादों को। पुराणों में द्विजर्षभ यानी कि श्रेष्ठ ब्राह्मण किसे कहा गया? तो दोस्तों ये कहा गया है कौटिल्य को। यंत्रणा, यंत्रणा को बोला जाता है नरक। नरक ग्रह का संबंध किस मौर्य शासक के साथ माना जाता है? तो दोस्तों वो है अशोक। अशोक द्वारा जो स्तूप निर्मित कराए गए हैं वो है सांची, भरहुत और सारनाथ। सांची और भरहुत मध्य प्रदेश में है और सारनाथ स्तूप उत्तर प्रदेश में है। सर्वप्रथम किस भारतीय नरेश ने विश्व को जियो और जीने दो तथा राजनीतिक हिंसा धर्म विरुद्ध का पाठ पढ़ाया था? तो दोस्तों वो पढ़ाया था अशोक ने। अगला प्रश्न है, पुराणों में अशोक का क्या नामोल्लेख है? तो दोस्तों पुराणों में अशोक को कहा गया है अशोक वर्धन और इनका जो धर्म है प्रजा के नैतिक उत्थान हेतु प्रस्तुत आचार संहिता दूसरे व सातवें स्तंभ में इसका उल्लेख मिलता है। अशोक द्वारा कश्मीर में झेलम नदी किनारे कौन सा नगर बसाया गया? तो दोस्तों इन्होंने बसाया था श्रीनगर। अशोक के सभी अभिलेखों की भाषा क्या है? तो दोस्तों इनकी भाषा है प्राकृत। अभिलेख जिनमें अशोक नाम प्राप्त होता है तो दोस्तों वो है मास्की लघु अभिलेख, गुर्जरा लघु अभिलेख और निठुर लघु अभिलेख। इन तीनों ही अभिलेख में अशोक नाम प्राप्त होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। जन्म के वक्त अशोक के राजा बनने की भविष्यवाणी किसने की थी? तो दोस्तों ये भविष्यवाणी की थी पिंगल वत्स जीव मुनि द्वारा ये भविष्यवाणी की गई थी। अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने खोजा था? तो दोस्तों वो खोजा था टिफेन थेलर द्वारा खोजा था 1750 में। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में है? तो दोस्तों ये है ब्राह्मी लिपि में। ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था? तो दोस्तों इसे सबसे पहले पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने 1837 में। सबसे छोटा अभिलेख है रुमिनदेई अभिलेख नेपाल का। सबसे बड़ा अभिलेख है भाब्रू अभिलेख शिलालेख जयपुर का। बुद्ध धम्म व संघ में अशोक के आस्था का प्रतीक माने जाते हैं ये। तो दोस्तों ये थे प्राचीन इतिहास में मौर्य युग से जुड़े आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आपका वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much, thanks for watching.